फेस्बुक की साउस सेंटरल पॉब्लिक पॉलिसी डारेक्टर अंखी दास ने दिल्ली पुलिस की साइवर साल इनुट में कई लोगों के खिलाब शिकायद दर्च कराई अंखी को ऑनलाइन पोस्ट और कंटेंट के जरिये कथी तोर पर जान से मारने की धमकी मिली है बता दे कि अंखी दास फेस्बुक में पॉलिक पॉलिसी डारेक्टर हैं उनका आरोप है कि एक विशेश राजनीतिक दल के साथ मिलकर कई लोगों ने WSJ में छपे एक आर्टिकल के बाद उन्हें टार्गेट करना शुरू कर दिया है दास ने उन पर यौन रूप से भद्धी टिपनिया करने का भी आरोप लगाया उन्होंने कहा है कि उनकी पर्थिष्टा को नुकसान पहुँचाने और उन्हें बदनाम करने के लिए यह सब गिया जा रहा है तो यह जानते हैं कि कोन है आखिर अंखित दास और किन वजाओं से उन्हें ये धमकिया मिल रही है किन वजाओं से वो चर्चा में है और सबसे बड़ी बात यह कि उनका एक परिचवेः बताने के लिए काफी है कि वो प्रधानमंतरी नरेंद्र मोधी के लिए कितनी एहमियत रखती हैं बतादे कि प्रधानमंतरी मोधी की एक व्यक्तिकत वेबसाइट है जिसका नाम है नरेंद्रमोधी.in इसके साथ ही उनका व्यक्तिकत एब भी है नमो एब वेबसाइट पर न्यूस सेक्शन के रिफ्लेक्शन सेक्शन के एक कॉंट्रिब्यूटर्स कॉलम में और नमो एब पर नमो एक्सकुलूजिव सेक्शन में एक टैब या स्थान पर कई लोगों के लेख परकाशित किये गए हैं वहाँ पर जो 33 नाम है उनमें से 32 नमबर पर अंखिदास का नाम है यानि अंखिदास एक परिक्शे ये भी है कि वो नरेंद्र मोदी की वेबसाइट और एब की कॉंट्रिब्यूटर है यानि वह वहाँ पर लेख लिखती है हलाकि ये बात अलग है कि अपरेल 2017 से एप के साथ जुड़े होने के बावजूत वहाँ उनका एक ही लेख दिखाई दियता है जिसका शीरसक है परधान मंत्री मोदी और शासन की नई कला और इस वेबसाइट पर जुन का परिचे लिखा है वो ये है कि अंखिदास भारत और दश्चिन एबं मध्य एशिया में फेस्बुक के लिए लोगनीती की निदेशिका है उनके पास टेक्नोलोजी सेक्टर में लोगनीती और रेगलोर्टरी एफेर्स में 17 साल कानुभव ह वैसे अंखिदास मूल रूप से पश्चि मंगाल की नहने वाली है कॉलकाता इनिवरस्टी के लॉरेटो कॉलेज से ग्रेजुशन किया इसके बाद जेन्यू से इंटरनेशनल रिलेशन और पॉलिटिकल साइंस में मास्टर्स की डिग्री ली दास अक्टूबर 2011 से फेस्ब में काम करने के लाबा कॉलम भी लिखती है उनका नाम कुछ अंग्रेजी अख़बार और अमेरिकी वेबसाइट के कॉल्मनिस्ट लेखोगों की लिस्ट में है वैसे उनके विवादों में आने का कारण सबसे बड़ा यह है कि फेस्बुक पर रहते वे उन पर किसी एक पार प्रत फिलाने वाले भाशनों को रोकने के लिए कुछ नहीं किया हलाकि फेस्बुक ने इस पूरे मामले पर सफाई देते वे कहा है कि हम हिंसा को उकसाने वाले हेट स्पीच और कंटेंट को परतिबंधित करते हैं हम यह सब देखे बिना इन नीतियों को दुनिया भर में लागू करते हैं कि किसी की क्या राजनेतिक हैसियत है या वो किस दल से जुड़ा है हम निश्पक्षता और सटीकता सुन्षित करने के लिए नियमों को और धारदार बना रहे हैं साथ ही हम अपने परकरियाओं की नियमित रूप से ऑडिटिंग भी करते रहे हैं पर फिलह या पर वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कि पर चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आकन को दबाना ना भोले तक यह को भी नोटिफिकेशन मिस ना हो